ग्रह नक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचार्य बताते हैं आपकी राशियों का हाल। मित्रों, सादर जय श्री कृष्ण। हमारे YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ Aacharya Dharmendra Shastri. आज हम आपको बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल। यह राशिफल है 22 दिसंबर 2020 मंगलवार का दिन है। अगहन मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि है। उत्तरा भाद्रपद नामक नक्षत्र होगा और मीन राशि में चंद्रमा विद्यमान रहेंगे। दिशाशूल की अगर हम बात करें तो उत्तर दिशा में रहेंगे, इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना नुकसानदायी साबित होगा। यदि किसी कारणवश उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत ज्यादा आवश्यक हो तो गुण वृषभ राशि की आप अपनी दिनचर्या में कुछ परिवर्तन लाएंगे। दोस्तों के साथ बाहरी गतिविधियों में आज अधिकतम समय आपका व्यतीत होगा। विद्यार्थियों को फायदा होगा, आशातीत सफलता प्राप्त होगी। पढ़ाई पर पूरा ध्यान आप लगाएंगे तो निश्चित तौर से एक नया मुकाम आप हासिल कर पाएंगे। किसी प्रॉपर्टी अथवा पैसे संबंधी लेन देन को लेकर के कुछ वाद विवाद की स्थिति बन सकती है। किसी भी समस्या को आपसी सहमति से हल करने का प्रयास करेंगे तो उचित परिणाम आपको हासिल होंगे। अधिकतम समय आपका कार्यक्षेत्र की जिम्मेदारियों पर व्यतीत होगा और जो काम आपने पिछले दिनों किए हैं उससे भी आपको फायदा प्राप्त हो सकता है। और उपाय के रूप में भोजन के बाद मीठा दही का उपयोग करना आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक दो होगा, भाग्यशाली रंग आपका पीला होगा। अब हम बात करते हैं मिथुन राशि की। दिन की शुरुआत में बहुत मेहनत होगी, लेकिन बाद में आपको फायदा मिलना प्रारंभ हो जाएगा। घूमने फिरने तथा मनोरंजन की गतिविधियों में आपका ध्यान केंद्रित रहेगा। दोस्तों, मित्रों, रिश्तेदारों से लंबी चर्चा होगी। जो चर्चा होगी वह आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होगी और आप कुछ नया कार्य करने का विचार करने जा रहे हैं। जो आप विचार कर रहे हैं उसमें भी आपको नयापन तथा एक सफलतादायक स्थिति निर्मित हो सकती है। पैसों के लेन देन में सावधानी रखें। किसी भी अनजान व्यक्ति पर अधिक भरोसा न करें। अपने कर्मचारियों पर भी आपको नियंत्रण रखने की आवश्यकता होगी। उपाय के रूप में यदि आप भगवान गणेश जी को गुड़ और दुर्वा चढ़ाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक नौ होगा, भाग्यशाली रंग आपका गुलाबी होगा। अब हम बात करते हैं कर्क राशि की। आपको जिन कार्यों में रुकावट आने से निराशा हो रही थी, आज वे कार्य आसानी से पूरे हो जाएंगे। घर की साज सज्जा सुधार संबंधी कार्यों में आपका समय व्यतीत होगा और खर्चा भी होगा। किसी समारोह में शामिल होने का अवसर भी आपको मिलेगा। वहां पर आपका वर्चस्व बना रहेगा। लोग आपको पसंद करेंगे, आपकी तारीफ होगी, आपका सम्मान बढ़ेगा।
इनकम की जगह खर्चे अधिक हो सकते हैं। किसी दोस्त की सलाह आपके लिए नकारात्मक साबित हो सकती है। बेहतर होगा कि आप अपनी क्षमताओं पर विश्वास रखें। किसी के साथ गलत तरीके से चर्चा करना आपके लिए नुकसानदायी साबित हो सकता है। उपाय के रूप में हनुमान जी के मंदिर में लाल फल चढ़ाना आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक छह होगा। भाग्यशाली रंग आपका लाल होगा। अब हम बात करते हैं सिंह राशि की। आज का दिन मित्रों, रिश्तेदारों के साथ मौज मस्ती में ही व्यतीत होगा, परंतु लाभदायक विचार विमर्श भी होंगे। घर में सुधार संबंधी योजनाओं को क्रियान्वित करने के लिए आप प्रयासरत रहेंगे। घर में किसी विशेष विषय पर लंबी चौड़ी चर्चा हो सकती है, परंतु व्यर्थ की गतिविधियों में आपका धन खर्च हो सकता है। कार्यक्षेत्र में शांतिपूर्ण तरीके से आपको आगे बढ़ना चाहिए। व्यवसाय में आप अपने विरोधियों को जो है पूरी तरह से नज़रअंदाज न करें, अन्यथा वो आपको परेशानी दे सकते हैं। उपाय के रूप में भोजन के बाद सौंफ खाना आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक आठ होगा, भाग्यशाली रंग आपका ऑरेंज होगा। अब हम बात करते हैं कन्या राशि की। आज नज़दीकी लोगों के साथ मेल मुलाकात तथा मनोरंजन संबंधी कार्यों में खुशनुमा दिन आपका व्यतीत होगा। युवा वर्ग अपने कैरियर को लेकर पूरी तरह गंभीर व लक्ष्य के प्रति एकाग्रचित्त रहेंगे। घर में किसी प्रभावशाली व्यक्ति के आने से परिवार में खुशियों का आगमन होगा। मौज मस्ती की वजह से कई महत्वपूर्ण काम आपके रुक सकते हैं, परंतु मानसिक सुकून आपको प्राप्त होगा। उच्चाधिकारियों से मान सम्मान मिलेगा, लोग आपको पसंद करेंगे। आप अपनी बुद्धिमत्ता और चतुराई से प्रत्येक समस्या का समाधान निकालने में सफल हो जाएंगे। रुका हुआ पैसा भी आपको प्राप्त होगा। आर्थिक स्थिति आपकी सुदृढ़ हो सकती है। इसके अलावा संतान संबंधी कोई सुखद समाचार भी आपको मिलने वाला है। उपाय के रूप में यदि आप घर के मंदिर में बिल्व पत्र चढ़ाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक चार होगा, भाग्यशाली रंग आपका नीला होगा। अब हम बात करते हैं तुला राशि की। शारीरिक और मानसिक रूप से आज अपने आप को तंदुरुस्त तथा ऊर्जा से भरपूर महसूस करेंगे। आप अपने कार्य को नया रूप देने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा रचनात्मक तरीके अपनाएंगे। अपनी जीवन शैली को अधिक उन्नत करने के लिए प्रयत्नशील रहना आपको सफलता प्रदान करेगा। छोटी मोटी बातों को लेकर के परिवार में कुछ वैचारिक मतभेद उत्पन्न हो सकते हैं, इसलिए अपने व्यवहार में सौम्यता आपको रखना चाहिए। कभी-कभी आपको लगेगा कि जो मेहनत आप कर रहे हैं उसके अनुसार आपको परिणाम नहीं मिल पा रहे हैं, लेकिन चिंता न करें, आप निरंतर प्रयास करते रहें, मेहनत करते रहें, आगे बढ़ते रहें। वो मेहनत के परिणाम आज नहीं तो आगे चल कर के फायदा अवश्य ही आपको प्रदान करेंगे। उपाय के रूप में यदि आप किसी भी मंदिर में धूप बत्ती का दान करेंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक नौ होगा, भाग्यशाली रंग आपका सफेद होगा। अब हम बात करते हैं वृश्चिक राशि की। नजदीकी रिश्तेदारों के आगमन से परिवार में खुशनुमा माहौल निर्मित होगा। खर्चों के साथ साथ आमदनी में भी वृद्धि होगी तथा घर में खुशियों का आगमन होगा। पिछले कुछ समय से जो परेशानी चल रही है उसका भी समाधान आपको मिल जाएगा। घर में शुभ और मांगलिक कार्यक्रम की योजना बनेगी। परिवार के किसी व्यक्ति की पर्सनल लाइफ में या स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी यदि चल रही है तो उसका भी समाधान आपके माध्यम से आपकी चतुराई और बुद्धिमत्ता से अवश्य ही निकल जाएगा। आर्थिक रूप से दिन उत्तम है, रुका हुआ पैसा भी मिलेगा तथा कहीं से कोई शुभ समाचार, शुभ संकेत भी आपको प्राप्त हो सकता है। उपाय के रूप में मां दुर्गा के मंदिर में यदि आप लाल कुमकुम चढ़ाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक दो होगा, भाग्यशाली रंग आपका केसरिया होगा। अब हम बात करते हैं धनु राशि की। इस समय निवेश संबंधी कार्यों पर अपना पूरा ध्यान दें क्योंकि परिस्थितियां आपके अनुकूल है। सामाजिक गतिविधियों के प्रति आपका निस्वार्थ योगदान रहेगा जो आपको आत्मिक शांति प्रदान करेगा। मान बढ़ेगा, सम्मान बढ़ेगा, लोग आपको पसंद करेंगे। ध्यान रखें कि घर में कोई महत्वपूर्ण व्यक्ति के साथ आपके वैचारिक मतभेद उत्पन्न न होने पाए। परिवार के लोगों के साथ सामंजस्य बनाकर रखना आपकी पहली प्राथमिकता रहेगी और धन लाभ के साथ साथ नई नौकरी का भी आपको संकेत प्राप्त होगा। नया काम, नई जिम्मेदारी आपको अत्यंत प्रसन्नतादायक देने वाली होगी। उपाय के रूप में गाय को चने की दाल और गुड़ खिलाना आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक आठ होगा, भाग्यशाली रंग आपका हरा होगा। अब हम बात करते हैं मकर राशि की। कुछ प्रतिष्ठित लोगों के साथ लाभदायक और सम्मानजनक मुलाकात होगी तथा उनके साथ कुछ समय व्यतीत करना और सामाजिक गतिविधियों में उपस्थित रहना आपके व्यक्तित्व में और अधिक निखार लाएगा। रुके हुए काम बनेंगे, उन पर अपना ध्यान केंद्रित रखें। नकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों से दूरी बना करके आपको रखना चाहिए। उपाय के रूप में यदि आप हनुमान जी के मंदिर में लाल रंग का कुमकुम चढ़ा देंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक नौ होगा, भाग्यशाली रंग आपका हरा होगा। अब हम बात करते हैं कुंभ राशि की। आज आपके कार्यों में कुछ लोग रुकावट डालने का प्रयास करेंगे, परंतु आप परवाह न करके अपने मन मुताबिक कार्यों पर ध्यान केंद्रित रखें। जल्दबाजी में कोई भी काम न करें। ईमानदारी और मेहनत से किया गया प्रत्येक कार्य आपको फायदा अवश्य ही प्रदान करेगा। उपलब्धि आपको एक प्राप्त होने वाली है, उसके पश्चात लोग आपकी योग्यता के कायल हो जाएंगे। अपने मन को संयमित करके रखना अति आवश्यक होगा और अत्यधिक घमंड रखने से आपको ही नुकसान हो सकता है। उपाय के रूप में काले तिल यदि आप हनुमान जी के मंदिर में चढ़ाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक सात होगा, भाग्यशाली रंग आपका आसमानी होगा।
अब हम बात करते हैं मीन राशि की। आज आप व्यक्तिगत तथा सामाजिक कार्यों में अत्यधिक व्यस्त रहेंगे। कुछ सकारात्मक प्रवृत्ति के लोग आपको पसंद करेंगे, उनसे आपको बहुत कुछ सीखने को प्राप्त होगा। विद्यार्थियों को कैरियर संबंधित कोई शुभ सूचना या अच्छा समाचार प्राप्त होगा। घर के अधूरे अटके हुए रुके हुए काम पूर्ण करने के लिए आप प्रयत्नशील रहेंगे। जो भी मेहनत करेंगे उसके परिणाम अवश्य ही आपके पक्ष में आएंगे। उपाय के रूप में माँ दुर्गा के मंदिर में यदि लाल रंग का कोई भी कपड़ा या चुनरी आप चढ़ाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक एक होगा, भाग्यशाली रंग आपका सफेद होगा। तो मित्रों, यह बारह राशि का दैनिक राशिफल और उनको करने वाले उपाय तथा भाग्यशाली अंक और भाग्यशाली रंग हमने आपको बताए हैं। हमारे इस ज्ञानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जय श्री कृष्ण, सादर धन्यवाद।